हलो स्टूडेंट्स वालकम टू माई योट्यूब चानल आज की वीडियो में क्लास 12 मैट्स का मैं रिडियू सिलेबस डिस्कस करने वाली हूँ MP बोर्ट स्टूडेंट्स के लिए आप लोगों के बोर्ट से जो भी PDF अविलेबल हुई ये रिडियू सिलेबस और ब्लूपरिंट की उसमें उन लोगोंने हिंदी में एक तो चीजें एक्स्प्लेइन की हैं दूसरा मैट्स में उनोंने exercise या question mention करके नहीं बताया है topics बता दिया हैं कि ये नहीं पढ़ना है वो नहीं पढ़ना है कि आपके NCRT part 1 और part 2 में से आपको कौन सी exercise पूरी छोड़नी है कौन से question नहीं करने है कौन से example नहीं करने है आगे की वीडियो में जो भी आपको reference के लिए मैं number बताऊंगी वो NCRT book से ही मैंने लिये हैं आर्बितर पाठी वाले नहीं हैं तो अगर आप NCRT से पढ़ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा useful होने वाली है NCRT निकाल के पैठी हो सारी चीज़े अपनी book में mark कर लीजे तापकी पर्ते टाइम आपको पता हो कि आपको क्या नहीं पढ़ना है चलिए जल्दी से हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सो बच्चा जैसे कि आपको एक PDF दिखाई दे रही है जिसमें सबसे पहले हमने Chapter 1 Relations and Functions की बारे में बात की है इसमें आपकी Exercise 1.3, 1.4 पूरी-पूरी डिलीट हो गई है और उनी दोनों Exercise से Related जितने भी Examples थे वो भी डिलीट हो गए है जिसमें 15 से लेकर 40, 45, 49 और 50 Example आते हैं और इनी दोनों Topics से जो मिसलेन इस Exercise में Question थे वो भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ये भी सब कुछ डिलीट हो गया है Then Chapter 2 में MP Board ने कुछ भी Reduce नहीं किया आपको पूरा Chapter पढ़ना है बहुत अच्छे से Next Chapter 3 में Trices की बात करें तो यहाँ पर आपकी जो 3.4 Exercise थी जिसमें Inverse निकालना था Elementary Rows and Column Operation का यूज करके वो Completely Delete हो गई है लेकिन Inverse आपके syllabus में है तो आगे Determinants में आप जो Inverse निकालना का तरीका पढ़ेंगे उसे अच्छे से पढ़ लीजेगा क्योंकि इस Chapter से भी Inverse के Question पूछे जा सकते हैं दूसरी Method से Operation से नहीं पूछेंगे बर दूसरी Method से पूछ सकते हैं Chapter 4 Determinant में कोई Deletion नहीं हुआ है आपको पूरा की पूरा Chapter as a disk करना है Next Chapter 5 की बात हम करते है तो इसमें जो Main Value Theorem वाला Part था वो Delet हो गया है उसमें आपके Exercise 5.8 आती थी और Example 42 और 43 आते थे तो दोनों ही चीजे आपकी सिले बस से हट जुका है आपको अब यह नहीं पढ़ना है Then Chapter 6 Applications of Derivatives की हम बात करें तो इसमें से आपका Tangent और Slope वाला या Normal वाला चो टॉपिक था वो हट गया है जिसके अंडर आपकी Exercise 6.3 आती थी तो वो पूरी गई फिर Approximations वाला टॉपिक भी गया जिसमें 6.4 Exercise थी वो भी गई और जो भी इन दोनो टॉपिक से डिलेटेट एक्जाम्पल थे और मिशलीनेस Exercise में Question थे वो भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे है Next Chapter 7 Integrals की बात करें तो इसमें से आपकी जो Limit of Sum वाली Exercise थी जो की 7.8 है वो पूरी डिलीट हो गई और उसे Exercise के दो Question Example में थे 25 Example, 26 Example ये भी एट चुका है और मिशलीनेस Exercise से Question No. 40 गया है Next Chapter 8 Applications of Integrals से आपका Exercise 8.2 पूरी चली गई है और उसी के पहले जो Examples Exercise के पहले मतलब 6, 7, 8, 9, 10 और 14 ये पूरे डिलीट हो गई है मिशलीनेस Exercise में भी इसी टॉपी के कुछ समझे जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ये भी आपको नहीं पढ़ना है मैं अगेन क्लियर कर दू कि जो भी चीज़े आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ये आपका डिलीट पोर्शन है मतलब आपको ये नहीं पढ़ना है इसके अलावा सब कुछ आपको पढ़ना है नेक्स चैप्टर हमारा चैप्टर 9 डिफरेंशल एक्वेशन आ जाता है इसमें से आपकी 9.3 एक्सेसाइस पूरी तरह गई और इससे रिलेटेट एक्जामपल और मिस्लीनिस एक्सेसाइस के क्वेशन भी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं चैप्टर हमारा है वैक्टर अलजेब्रा इसमें से कुछ भी डिलेट नहीं है इसको आपको पूरा एज़डिस पढ़ना है अगला हमारा चैप्टर है 11 इसमें आपका 11.3 वाली जो पूरी एक्सेसाइस थी वो कम्प्लीटली गई प्लेन वाला जो पार्ट था जिसमें प्लेन आ गया था वो सब कुछ डिलेट हो गया है नॉर्मल इनियर इनिक्वालिटी वाला जो पार्ट है वो आपको करना है लास्ट चैप्टर हमारा 13 है जिसमें प्रोबैबिलिटी में आपको बाइनोमियल डिस्ट्रिबूशन और बर्नोली ट्रायल वाला जो टॉपिक है वो खतम कर दिया गया है तो उसके अंदर आपके exercise 13.5 थी example भी थे 30, 31, 32, 34, 35 और 36 miscellaneous exercise के भी 4 से लेकर आपके 10 तक question थे बस इसमें 8 वाला नहीं था 8 करना है आपको बाकी 4 से 10 तक सारे miscellaneous exercise के question आपको छोड़ देने हैं I hope आपको वीडियो में समझ आ गया होगा कि मैस में आपको NCRT से क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है मैंने ट्राइ कि आए कि वीडियो बहुत चोटी हो ताकि आपका टाइम वेशना हो यह जो PDF आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं इसका download link आपको description box में मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर यह PDF डाउनलोड कर सकते हैं अगला मुझे कौन से subject का reduce syllabus discuss करना चाहिए comment box में जरूर लिखिएगा doesn't matter कि आप कौन से stream से हैं अगर आप bios हैं, maths हैं, commerce हैं आप मुझे अपने subject का नाम लिख सकते हैं मैं उन सभी के reduce syllabus वाली वीडियो जल से जल लाने की कोशिश करूँगी वीडियो पसंद आई हो, useful लगी हो तो चैनल को subscribe करके, वीडियो को like करके जाएगा क्योंकि आपका support मुझे motivate करता है नई नई वीडियो बनाने के लिए मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं, all the very best